Hey everyone, welcome back and स्वागत है सभी को फिर से एक और नए Clash ऑफ क्लैंस के एपिसोड में। दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई टाउन हॉल थर्टीन में मैं क्या कर रहा हूँ, और रिसेंटली तो कोई भी ऐसा वीडियो आता नहीं है जो हम थोड़े लोअर टाउन हॉल्स में बनाते हैं, बट आज का वीडियो एंड ये वाली जर्नी जो है वो थोड़ी स्पेशल है। आपको पता है कि इस सीजन जो Clash एनिवर्सरी है उसकी वजह से बारह परसेंट जो है बूस्ट आ रहा है, बिल्डर बोनांजा इवेंट आपको पता ही होगा। एंड बहुत टाइम से एक फ्री टू प्ले सीरीज भी नहीं आई थी, तो मुझे लगा कि एग्जैक्ट एकदम परफेक्ट सिनारियो है। तो आज हम क्या कर रहे हैं, इस अकाउंट को टाउन हॉल फोर्टीन करेंगे और फ्री टू प्ले, जैसे मैंने बताया कोई पास परचेज नहीं, कोई ऑफर्स परचेज नहीं, हम बिंदास इसे अपग्रेड करेंगे और ये जर्नी काफी मजेदार होगी क्योंकि मुझे ऐसे वीडियोस बनाना पसंद है, राइट? आपको भी पसंद है ऐसे वीडियोस देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी देखो जैसे मैंने बताया कि इस अकाउंट में सब कुछ हो गया है, सिर्फ वॉल्स बचे हैं, छब्बीस वॉल्स बचे हैं, उसके अलावा ऑलमोस्ट सब कुछ कंप्लीट हो गया है। तो इन छब्बीस वॉल्स को हम रश कर सकते हैं, बाद में इसको हम कवर कर लेंगे, इतना ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। तो वही सीन है जैसे मैंने बताया कि एम हमारा ही है टाउन हॉल फोर्टीन, इसको अपग्रेड करें और ये सीजन पूरा फायदा उठाए बारह परसेंट बूस्ट का, राइट? तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे वीडियो अगर आपको अच्छे लगते हैं तो लाइक किया करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को, क्योंकि इस सीजन बहुत ऑसम वीडियोस आप लोग लाने वाला हूं मैं। और मुझे डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बताएं कि इस सीरीज में मैं क्या क्या ऐड करूं। अपग्रेड गाइड भी आपको एक काइंड ऑफ मिल जाएगा, मैं जो करूंगा वही एक तरीके का गाइड वीडियो ही है। तो चलिए शुरू करते हैं। आ, सबसे पहले टाउन हॉल अपग्रेड से शुरू करेंगे, राइट? तो ये मैंने लगा दिया गोल्ड, मेरे पास एक बुक ऑफ क्या बोलते हैं उसको, बिल्डिंग है जिसको हम यहाँ यूज करेंगे, and there we go. <laughs> Okay so guys ये जर्नी काफी इंटरेस्टिंग रहने वाली है, जैसे मैंने पहले भी बताया आपको। तो एक सीनरी भी अनलॉक हो गई है तो उसको लगा देते हैं। नहीं मेरे पास एक सीनरी है ना, उसको रखते हैं, चलो कोई बात नहीं। ओके, अब ये तो हमने कर लिया। अब नेक्स्ट थिंग क्या, नेक्स्ट चीज हम क्या अपग्रेड करने वाले हैं। देखो हमारे पास थोड़े से मैजिक आइटम्स हैं, ऐसा नहीं बोलूंगा नहीं है। अभी तक क्लैन गेम्स के रिवॉर्ड्स मैंने नहीं उठाए हैं, तो यहाँ पे भी एक बुक ऑफ बिल्डिंग मैं उठाऊंगा डेफिनेटली। बट उससे पहले हम क्या करेंगे, टाउन हॉल तो हमारा अपग्रेड हो गया। अब सेकंड प्रायोरिटी लिस्ट में मेरी क्लैन कासल है। अब क्लैन कासल के लिए इनफ एलिक्सर मेरे पास है तो उसके साथ हम जा सकते हैं डेफिनेटली। तो इसके साथ हम जाएंगे, अपग्रेड पे लगाएंगे। एंड यहाँ पे मेरे पास एक बुक ऑफ बिल्डिंग पड़ा हुआ है जिसको मैं यहाँ पे क्लेम कर लूंगा। वॉल रिंग्स यहाँ से उठा लेते हैं, यहाँ पे उठाएंगे बिल्डर पोशन अच्छा ऑप्शन रहेगा। यहाँ पे जिम्स ले लेते हैं एंड यहाँ पे क्या लिए, शॉवल ऑफ ऑब्स्टिकल का जिम ले लेते हैं। और यहाँ पे एक I think training पोशन अच्छा ऑप्शन रहेगा, राइट? तो ये हमने उठा लिया। एंड then second upgrade हम ये जो है इस पे बुक कर सकते हैं क्योंकि हमें इंस्टेंट जो है वो एक एक्स्ट्रा स्पेल मिलेगा, तो वो भी एक अच्छा अपग्रेड है जो आप कर सकते हो। नाउ मेरे पास एक, जैसे मैंने आपको दिखाया था बुक बुक ऑफ बिल्डिंग मैंने यहाँ पे लगाया, एक हैमर है मेरे पास। तो लैब में एक अच्छा ऑप्शन है हैमर करने का। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैं यहाँ पे हैमर कर सकता हूँ, राइट? तो let's go, यहाँ पे हमने हैमर कर दिया। तो तीन इंपॉर्टेंट अपग्रेड्स हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। टाउन हॉल अपग्रेड कर लिया हमने, क्लैन कासल हमने अपग्रेड कर लिया है एंड उसी के साथ हमने लैब भी अपग्रेड कर लिया है। अब लैब में मैं डालूंगा क्या, लैब में मेरे पास अभी थोड़ा सा डार्क पड़ा हुआ है, तो डार्क का एक कोई ट्रूप हम डाल सकते हैं। फिलहाल ऑप्शंस में मेरे पास बॉलर्स हैं, विचेस अपग्रेड नहीं होंगे, कोई बात नहीं।
हॉग राइडर्स हैं, मिनियंस, ये सारे ऑप्शंस मेरे पास हैं। I think इनमें से मैं ज़्यादा यूज़ करता हूँ वो अप्रेंटिस वार्डन है। अप्रेंटिस वार्डन के अलावा अभी मैं हॉग्स भी यूज़ नहीं कर रहा, आइस गोलम ये सब यूज़ नहीं कर रहा हूँ। तो मैं अप्रेंटिस वार्डन के साथ जाऊँगा, जिसके लिए मुझे थोड़ा सा डार्क और चाहिए होगा जो हम सेव करेंगे, ठीक है। इतना रश करने की जरूरत नहीं है। सारे चीज़ें जो है हमारी बूस्ट पे आ चुके हैं, तो हम एक ट्रेनिंग पोशन भी यूज़ करेंगे ताकि हम जल्द से जल्द अपने अटैक्स लें और और अपग्रेड कर सके। अभी देखियो मेरा प्लान क्या रहने वाला है। मेरा सबसे पहले प्रायोरिटी जो होगा, आर्मी कैंप्स अपग्रेड नहीं होते हैं यहाँ पे, जो कि एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि वो बहुत ही बड़े अपग्रेड्स हैं। सेकंड चीज़, हम यहाँ पे नए ट्रूप्स जो है, मेरा ड्रूइड अनलॉक होगा, पर उसको मैं मैनुअल अपग्रेड करूंगा, उसको मुझे अभी कोई रश करने की जरूरत नहीं है। तो मेरा नेक्स्ट टारगेट जो है वो है एक बैरक अपग्रेड करना। अभी मुझे नहीं पता कि दोनों बैरक अपग्रेड होगा, और अच्छा एक और अपग्रेड भी है जो है यहाँ पे ब्लैक स्मिथ, क्योंकि हॉग पपेट अनलॉक करना है। तो ब्लैक स्मिथ मेरी नेक्स्ट जो प्रायोरिटीज है मैं आपको लिस्ट बना देता हूँ। ब्लैक स्मिथ अपग्रेड करना है, राइट, एक हो गया। दूसरा एक बैरक अपग्रेड करना है। अब बैरक जो है मेरे को मिल नहीं रहा है यहाँ पे, ऐसा यहाँ ये मिल गया। तो यहाँ पे जो बैरक है इसमें ड्रूइड अनलॉक होगा, तो ये एक अपग्रेड हमने करना है। और जो रेगुलर बैरक्स हैं वहां पे इलेक्ट्रो टाइटन अपग्रेड अनलॉक होगा। तो दो बैरक्स, ब्लैक स्मिथ, ये तीन अपग्रेड हमने अभी नेक्स्ट जो है वो करने हैं। Then मैं स्पेल फैक्ट्री अपग्रेड नहीं होता है, ग्रेट, नहीं होना भी चाहिए वरना और थोड़ा हम फंस सकते हैं। और रेगुलर जो स्पेल फैक्ट्री है, डार्क स्पेल फैक्ट्री तो अपग्रेड नहीं होता, ये भी नहीं होता, नाइस। तो ये दोनों में हम सॉर्टेड है। इसके बाद हम क्या करेंगे, स्टोरेजेस अपग्रेड करेंगे। तो अभी जैसे मैंने बताया दोनों बैरक्स, ब्लैक स्मिथ ये अपग्रेड करेंगे। Then हम स्टोरेजेस अपग्रेड करेंगे। सीज वर्कशॉप अभी मैं इतना रश नहीं कर रहा हूं क्योंकि सीज वर्कशॉप मैं एक्स्ट्रा ले सकता हूं अपने क्लैन कासल में, तो उसके लिए मेरे को कोई टेंशन है नहीं। तो ये अभी हमारे प्रायोरिटीज रहेंगे। और ये सब होने के बाद मैं डिफेंस जो है वो शुरू करूंगा। डिफेंस में मैं क्या प्रायोरिटी रखूंगा, डिफेंस में मैं सबसे पहले जो काम करूंगा वो है ईगल, फिर स्कैटर्स, फिर बैटल बिल्डर्स भी अनलॉक करने हैं, राइट, वो भी एक नया काम है। बैटल बिल्डर्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिपेयर करते हैं वो बिल्डिंग्स, बहुत ही क्लच टाइम में आपको डिफेंस वो दिला सकते हैं, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। आ, और डिफेंस के बारे में बात कर रहा था, ईगल, स्कैटर्स, then अपने विजर्ड टावर्स, एक्सबोज, ये पहली प्रायोरिटी में रहेंगे। और बाद में जाके मैं कैनन्स, आर्चर टावर्स एंड क्या बोलते हैं उसको, अरे ये मोटार्स, ये तीन में मैं एकदम लास्ट में जाके करूंगा, राइट। तो ये अभी मेरी सीक्वेंस रहेगी अभी के लिए। अभी चलिए फटाफट कुछ अटैक्स करके लूट लाते हैं ताकि हम अपने लैब को बिजी करा सके। लैब में मैंने बताया अभी अप्रेंटिस वार्डन में डालूंगा क्योंकि इन ट्रूप्स में से मैं अप्रेंटिस वार्डन यूज करता हूँ। हीलर्स को भी अपग्रेड करना है, बट हीलर्स के लिए अभी फिलहाल मेरे पास एलिक्सर नहीं है। कोई नहीं, एलिक्सर का काम अभी बहुत सारा है यहाँ पे, तो उस पर फोकस करेंगे। तो let's go guys, attack पे चलेंगे। Okay guys, so we are in. पहला अटैक हमारा टाउन हॉल फोर्टीन होने के बाद मैंने क्लैन कासल नहीं लिया है। मैं एक्चुअली बहुत टाइम से बिना क्लैन कासल के खेल रहा हूँ, तो इतना ज़्यादा दिक्कत होता भी नहीं है। बट चलो फटाफट इस बेस पर अटैक करते हैं। तो सबसे पहले हमारा काम होता है फायरबॉल को सेटअप करना। डेफिनेटली यहाँ पे एक अच्छी वैल्यू मुझे दिख रही है फायरबॉल की, तो let's go from this side. Warden आ जाएगा यहाँ पे। अभी मेरे इक्विपमेंट थोड़े लो हैं, बट मैं कोशिश कर रहा हूँ जल्द से जल्द उनको अपग्रेड करने की।
Then हम अपने इनविज यूज करेंगे। Let's invis this, this and this, right. Fireball आ जाएगा यहाँ, एक क्वेक है। अच्छा दो क्वेक्स यूज करने पड़ेंगे वरना क्लैन कासल नहीं जाएगा। ठीक है कोई बात नहीं, उसका भी हम ध्यान रखेंगे। Let's freeze this. Then यहाँ पे एक दो तीन सुपर विचेस आ जाएंगी। अप्रेंटिस वार्डन आ जाएगा हमारा। इस साइड पे फनल करने के लिए एक yeti. Okay we are good. Wall break आ जाएगा। सीज बैरक तो मैं खुद का ही लाता हूँ तो उसमें तो कोई टेंशन वाली बात है नहीं। किंग आ जाएगा, दो विजर्ड और एंड बाकी के दो हीलर्स इस साइड से आ जाएंगे। एंड then test loons आ जाएंगे ताकि ताकि डीप मेरे जो हीलर्स हैं वो डैमेज ना ले। बाद में जब ड्रूइड्स मैं लॉक कर लूंगा तो मैं ड्रूइड्स जो है वो रिप्लेस कर दूंगा एक्चुअली हीलर्स को ड्रूइड से, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर सुपर विच खेल रहे हैं ना तो भी ड्रूइड ज़्यादा इफेक्टिव है कंपेयर करें अगर हम हीलर्स से। हीलर्स के साथ बहुत सारा चीज़ जो है वो ध्यान पे रखना पड़ता है यार, वो मुझे मतलब पसंद नहीं आता आजकल। बट चलो ठीक है, यहाँ पे हम आरसी ड्रॉप करेंगे। Okay we are going good. Town hall activate हो गया है तो यहाँ पे टाउन हॉल को फ्रीज कर देते हैं। Perfect, nice. यहाँ पे हम पॉइजन लेके आए हैं तो उसको यूज करते हैं। Let's raise this, perfectly fine, सब कुछ सही जा रहा है। नाइस। अभी भी हमारे पास आरसी एबिलिटी है, थोड़े क्लीनअप्स भी बचे हैं, उनको यूज करते हैं। दो हेड हंटर्स। ओह अच्छा आरसी बची है, मैंने देखा नहीं था, कोई बात नहीं। नाइस। तो बड़ी आसानी से हमने इस बेस को क्लियर कर लिया और काफी अच्छा लूट था यार यहाँ पे। ऐसे लूट चाहिए हमें अभी, क्योंकि आ, अगर हमें आ, जल्द से जल्द सारे बिल्डर्स अपग्रेड मतलब बिजी रखने हैं तो लूट ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए होगा हमें अभी। ओके तो ये हमारा हो गया। ओ एक चीज़ तो मैंने मिस कर दिया, वो है मेरे पास तो कुछ मैजिक आइटम्स थे शायद, एक बार चेक करता हूँ। रून ऑफ एलिक्सर है। ओ ठीक है ठीक है, एक काम करते हैं, रुको थोड़ा सा जो एलिक्सर है मैं वॉल कर लेता हूँ, एक वॉल कर लेंगे यहाँ पे। नाइस। अब यहाँ पे रून ऑफ एलिक्सर को पॉप करते हैं, ये रहा रून ऑफ एलिक्सर, इसको यूज करते हैं। और आ, क्या था हमारे लिस्ट में? हाँ ड्रूइड, तो ड्रूइड को यहाँ पे अनलॉक करने के लिए छोड़ते हैं। टाइटन अभी मेरे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट मैं ब्लैकस्मिथ करूंगा, इसके लिए चाहिए बारह। ठीक है ठीक है कोई बात नहीं। आ, मेरे पास एक गोल्ड रून भी है, तो गोल्ड रून, हाँ गोल्ड रून है। अच्छा अप्रेंटिस वार्डन लाइक मेरे पास शायद डार्क अभी भी नहीं आया ना। अच्छा ठीक है, एक अटैक और हो जाएगा। बैक अगेन गाइस, एक और तगड़ा बेस मिला है यहाँ पे, तो इसको फटाफट क्लियर करते हैं। चलिए शुरू करेंगे किस साइड से? हम्म I think ये वाला साइड सही रहेगा।
यहाँ पे ये वार्डन एबिलिटी, एक अर्थक्वेक, परफेक्ट। हीलर्स यहाँ पे दो तीन आ जाएंगे, एक्चुअली सारे ड्रॉप करने पड़ेंगे। वार्डन खस्ता, ओ <laughs> कोई बात नहीं, वार्डन का काम हो चुका है, अब हमें वार्डन की इतनी खास ज़रूरत है भी नहीं, बट uh, फिर भी यार वार्डन रहने से अच्छा होता, बट चलो कोई नहीं। क्वीन यहाँ पे अपना काम करने दो, यहाँ पे ये आ जाएगा, यहाँ पे एक वॉल ब्रेक करते हैं, एक विजर्ड यहाँ। अरे मैं तो इस साइड से अटैक करने का प्लान कर रहा था, बट चलो ठीक है। Let's wall break from this side. King आ जाएगा, किंग को बाहर ही रखना पड़ेगा क्योंकि कोई ऑप्शन भी नहीं है और। चलो यहाँ से अपने लून्स आ जाएंगे। ये वाला साइड थोड़ा क्लियर हो गया, that's good. एक हेड हंटर सेंड करते हैं यहाँ पे। Let's jump here, invis, stretch this. Okay, we are fine guys, we are fine, we are fine. सिर्फ हमारे हीलर्स थोड़ा डैमेज ले रहे हैं, उसके अलावा we are fine. <laughs> Okay, यहाँ पे हमारी आरसी आ जाएगी। एक्चुअली बोलूँ तो we are fine क्योंकि हमारे सुपर विचेस जो है वो बहुत ही हेल्दी हैं। Town hall is going down, अभी भी हमारे पास क्वीन एबिलिटी है, आरसी एबिलिटी है, तो I think we are fine. यहाँ पे दो मिनियंस ड्रॉप करेंगे, let's invis, perfect. R C ability आ जाएगी, क्वीन एबिलिटी। ओके चलो, आउट ऑफ गैस, डेड हो गया। चलो यहाँ पे पॉइजन कर देते हैं, वैसे पॉइजन की जरूरत तो है नहीं, बट फिर भी कर देते हैं। क्वीन एबिलिटी ले लेते हैं एंड there we go. ओ एक ड्रिल बच गया है ऊपर, कोई बात नहीं, आरसी है ना, पहुंच जाएगी, टाइम तो बहुत है हमारे पास। ओके चलो, सो लूट्स तो अच्छे मिल रहे हैं, बट यही है कि इसमें अभी ग्राइंड काफी करना पड़ेगा। आ, बहुत लंबा टाइम हो गया मुझे फार्मिंग सीरीज करे हुए या फिर फ्री टू प्ले सीरीज किए हुए, बट मजा आएगा क्योंकि थोड़ा सा वो पुराने दिन याद आ जाएंगे। आप लोगों को कैसा लगेगा ये सीरीज मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताना। एंड अब क्योंकि मैंने अटैक किया है तो क्या करना था हमें, एलिक्सर कलेक्टर, राइट। चलो एक एलिक्सर कलेक्टर का अपग्रेड पे डालते हैं, अप्रेंटिस वार्डन को डालते हैं अपने लैब में, here we go. And then एक जो हमारे पास रून ऑफ गोल्ड था उसको हम यहाँ कैश करेंगे, उसको कैश करके एक डिफेंस डालते हैं, राइट। बड़े डिफेंस डालते हैं। ईगल, I think eagle से ज़्यादा अच्छा रहेगा अगर मैं स्कैटर्स को डालूं, ठीक है, एक स्कैटर डाल देते हैं, परफेक्ट, नाइस। अभी भी दो बिल्डर्स फ्री हैं, एक बिल्डर का कुछ और लगाना पड़ेगा, देखता हूँ क्या ऑप्शन है। अप्रेंटिस बिल्डर मुझे नहीं चाहिए, गोल्ड स्टोरेज, एलिक्सर स्टोरेज का ऑप्शन है।
ओके, स्टोरेजेस का ऑप्शन है अभी फिलहाल। बिल्डर्स जो हैं वो तीन दिन में ये वाला फ्री होगा। क्या करना है, एक स्टोरेज लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एलिक्सर स्टोरेजेस पहले करते हैं। ओके फाइन, एक बिल्डर तो फ्री रखना है। तो there we go guys, काफ़ी सारा काम हमने आज किया है, बट रेगुलर uh, करना पड़ेगा, टाइम लगेगा, बट फिर भी देखते हैं फ्री टू प्ले में कितना टाइम लगता है। आज थर्ड अगस्त है, कब तक अपग्रेड हो पाता है और ये पूरा अगस्त सीजन में ये कितना अपग्रेड हो पाता है देखते हैं हम। तो I hope आपने वीडियो पसंद किया होगा, अगर किया है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए चैनल एज ऑलवेज गाइस, जय हिंद, बाय।